ऐसा मालूम पड़ रहा है कि भारत और अमेरिका के रिश्तों का समीकरण जो barack obama और प्रधानमंत्री narendra modi के दौरान एक बेहतर रूप दे रहा था, अब उसमें दरार पड़ती नजर आ रही है, जिसका कारण बन रहे हैं अभी के अमेरिका के राष्ट्रपति donald trump, जिन्होंने भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होने के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया है, जो अपने में ही दोनों देशों के रिश्तों पर एक प्रश्न के तौर पर उभर रहा है। ट्रंप का यह फैसला ऐसे समय में आया है जब अमेरिका और भारत के रिश्ते में रूस से एस फोर हंड्रेड की डील के चलते एक तनाव चल रहा है। रूस से डील के पहले तक कयास लगाए जा रहे थे कि ट्रंप छब्बीस जनवरी को भारत आ सकते हैं, लेकिन बाद में अमेरिका का जैसा रुख रहा उससे आशंका जताई जा रही थी कि यह दौरा रद्द हो सकता है और अब इस खबर के साथ उस आशंका पर भी मोहर लग गई है। इसके अलावा अमेरिका द्वारा Iran पर प्रतिबंध लगाने के बावजूद वहां से भारत के तेल लेने के फैसले पर ट्रंप प्रशासन ने नाराजगी जताई थी। आपको जानकारी के लिए बता दें, कुछ दिन से अमेरिकी अधिकारी इस बात का संकेत दे रहे थे कि ट्रंप जनवरी में भारत नहीं आएंगे, क्योंकि सर्दियों में state of the union address भी प्रस्तावित किया जाता है। हालांकि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति barack obama भी गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल हुए थे, जबकि उस समय भी जनवरी में state of the union address प्रस्तावित था। ऐसे में गणतंत्र दिवस के न्योते को ठुकराकर अमेरिका ने भारत से अपने रिश्ते में एक हल्की सी दरार ला जरूर दी है। भारत में हर साल गणतंत्र दिवस के मौके पर खास मेहमानों को बुलाने की परंपरा बनी रही है। साल दो हज़ार पंद्रह में barack obama, दो हज़ार सोलह में फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रैंकॉइड हॉलैंड, दो हज़ार सत्रह में अबू धाबी के crown prince Mohammed bin Zayed Al Nahyan और दो हज़ार अठारह में आसियान के सभी दस नेता भारत गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि थे। अब ट्रंप के इस निर्णय के बाद भारत का अमेरिका की तरफ क्या रुख रहता है और दोनों में आगे आने वाले समय में द्विपक्षीय वार्ता होती है या उस पर क्या रुख रहता है दोनों देशों का, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपने सुझावों को हमें कमेंट के जरिए भेजें।